Hello students, welcome to Magnet Brains. मैं हूं गौरव मिश्रा और आपका स्वागत करता हूं एक और नए Video के अंदर, जहां पे हम डिस्कस कर रहे हैं polynomials चैप्टर के मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस। और कहां से डिस्कस कर रहे हैं हम ये क्वेश्चंस, तो हम डिस्कस कर रहे हैं rd sharma book के अंदर से। इन वीडियोस के अंदर हम हर उस कॉन्सेप्ट और हर उस क्वेश्चन को सॉल्व करते हैं जो कि आपके rd sharma book के अंदर है और जहां पे आपको सॉल्व करने में दिक्कतें होती थी। लेकिन जब आप इन वीडियोस को पूरी तरीके से देख लेते हो तो आपके लिए rd sharma book solve करना बड़ा ही आसान हो जाता है और कोई ऐसा कॉन्सेप्ट या कोई ऐसा क्वेश्चन नहीं बचता है जो आप सॉल्व नहीं कर पाते हैं। इस पर्टिकुलर Video के अंदर आज हम ऐसे आइडेंटिटी का डिस्कशन करने वाले हैं जो कि थोड़ा सा लेंदी है और जिसको आइडेंटिफाई करना थोड़ा सा प्रॉब्लमेटिक होता है। आइडेंटिटी है आपका a cube plus b cube plus c cube minus three a b c. Identity तो सिर्फ यही है, पर इसका हम एक स्पेशल केस भी इस Video में डिस्कस करने जा रहे हैं आज। तो बिना देरी के इस Video को भी स्टार्ट करते हैं, पर उससे पहले आप ये जानते हैं कि ये सारा कंटेंट आपको मिलता है Magnet Brains पे, जहां पे आपको मिलता है 100% फ्री एजुकेशन एंड क्वालिटी एजुकेशन। और इस सारे कंटेंट को आप एक्सेस कर सकते हैं Magnet Brains के वेबसाइट पे, जहां पे ये सभी कंटेंट्स का और सभी क्लासेस का अलग-अलग प्लेलिस्ट आप लोगों के लिए बनाया गया है, जिससे आप आसानी से एक्सेस कर सके और अपने नॉलेज को एनरिच कर सके। तो चलिए इसी पॉजिटिव नोट पे हम स्टार्ट करते हैं हमारे आज के क्वेश्चन को। तो क्वेश्चन बड़ा ही इंटरेस्टिंग है। क्वेश्चन है x plus y plus two z multiplied by x square plus y square plus four z square minus xy minus two y minus two z x. अब इस Video में जितने भी क्वेश्चंस मैं डिस्कस करने वाला हूं, ये तो आप जानते हो कि किस आइडेंटिटी पे वो बेस्ड है। तो पहले मैं उस आइडेंटिटी का डिस्कशन कर लेता हूं, जिससे इन सभी क्वेश्चंस को सॉल्व करना आपके लिए बहुत आसान हो जाएगा। तो पहले हम उस आइडेंटिटी का थोड़ा सा डिस्कशन कर लेते हैं। ऑल्दो मैं आपको बताना चाहूंगा कि इन आइडेंटिटीज का डिस्कशन मैं पहले भी कर चुका हूं और मैंने ये डिस्कशन करा है आपके जब मैं आपको polynomials का एनसीईआरटी पढ़ा रहा था। तो अगर आप इन आइडेंटिटीज को और अच्छे से समझना चाहते हैं, कहीं पे कोई भी डाउट नहीं रखना चाहते हैं, इन आइडेंटिटीज का प्रूफ भी चाहते हैं, तो आपको ये सब कुछ मिल जाएगा वहां पे जहां पे एनसीईआरटी का प्लेलिस्ट मैंने बना के रखा है। तो उसको जाके देखिए और इन सारी चीजों को और अच्छे से सीखिए। पर फिलहाल हम इस आइडेंटिटी को एक बार और डिस्कस कर लेते हैं शॉर्टकट में, जिससे आपको थोड़ा सा चीजें हो जाए रिफ्रेश। तो अगर आपको आइडेंटिटी याद होगी तो आइडेंटिटी थी कि आपके पास अगर ए क्यूब है, आपके पास अगर बी क्यूब है, फिर है सी क्यूब और minus three A B C, तो ये चीज होती है आपके पास, या ये चीज एक्सपांड होके बनती है a plus B plus C, और दूसरे ब्रैकेट के अंदर बनता है आपके पास A square plus B square plus C square, और साथ में आपके पास बनता है minus A B minus B C minus A C. तो ये वो आइडेंटिटी थी जो कि बहुत इंपॉर्टेंट है और जिसका डिस्कशन पहले ही हो चुका है। जैसे कि मैं हर आइडेंटिटी में आपसे बात करता हूं कि भाई आप सिर्फ आइडेंटिटी को ए बी सी के फॉर्म में मत याद रखो, आप आइडेंटिटी को एक्स वाई जेड के फॉर्म में भी याद रखो। तो इस आइडेंटिटी को आप ऐसे भी याद रखिए कि मान लीजिए आपके पास यहां पे है x cube plus y cube plus z cube और यहां पे आपके पास है minus three x y z, तो ये कन्वर्ट हो जाएगा आपके पास x plus y plus z में, और जो दूसरा ब्रैकेट है वो बन जाएगा x का स्क्वायर y का स्क्वायर साथ में z का स्क्वायर, और यहां पे बनता है आपके पास minus x y minus y z minus z x. और इस तरीके से आपको सेम आइडेंटिटी को दोनों ही फॉर्मेट में याद रखने हैं, आपको उसको ए बी सी के फॉर्म में भी याद रखना है और आपको उसे एक्स वाई जेड के फॉर्म में भी याद रखना है। चलिए, ये तो बात हो गई आइडेंटिटी की। अब मैं इस आइडेंटिटी में थोड़े से मॉडिफिकेशंस करने जा रहा हूं। मॉडिफिकेशन मैं इसलिए करने जा रहा हूं जिससे आपके इस Video के क्वेश्चंस बड़े ही आसानी से आपसे सॉल्व हो जाएंगे। अब ये मॉडिफिकेशंस क्या होने वाले हैं, चलिए उन मॉडिफिकेशंस की तरफ हम जरा बढ़ते हैं। तो मॉडिफिकेशन में क्या करने वाला हूं, ध्यान से देखिए। पहले तो मैं ये एक्स वाई जेड वाले को हटा देता हूं क्योंकि इसकी जरूरत नहीं है, आप सीख चुके हैं। सुनिए, मॉडिफिकेशन कुछ आपका, इसको एल एच एस को कुछ चेंज मत करिए, इसको a cube plus b cube plus c cube लिख दीजिए, माइनस थ्री ए बी सी को भी आप सेम टू सेम लिख दीजिए। हमको मॉडिफाई इस तरफ करना है, तो आप अपना ये bracket a plus B plus C, इसमें भी कोई चेंज नहीं होगा, सब का सब चेंज होने वाला है आपके दूसरे वाले ब्रैकेट में। तो ध्यान से दूसरे वाले ब्रैकेट को देखिएगा। तो जो दूसरा वाला ब्रैकेट है वो है आपके पास ए स्क्वायर, फिर है आपके पास बी स्क्वायर और फिर है आपके पास सी स्क्वायर। मैं क्या करने जा रहा हूं, मैं कोशिश कर रहा हूं a plus B plus C का होल स्क्वायर बनाने का। ये जो है होती है एक आइडेंटिटी होती है जिसमें आप a plus B plus C तीन टर्म्स का होल स्क्वायर करते हो। तो उसके लिए मुझे जरूरत पड़ेगी टू ए बी की, मुझे जरूरत पड़ेगी टू बी सी की और मुझे जरूरत पड़ेगी टू ए सी की। तो इन तीनों चीजों को मैं कर देता हूं ऐड। मैं किसको ऐड करने वाला हूं, मैं ऐड कर रहा हूं टू ए बी, मैं साथ में ऐड कर रहा हूं टू बी सी और साथ में ऐड कर रहा हूं मैं टू ए सी। और जैसा कि आप जानते हो, अगर कोई चीज हम बाहर की तरफ से ऐड करते हैं तो उनका सब्सट्रैक्शन भी तो बनता ही है। पहले तो इन तीनों चीजों को आप लिख दीजिए, यानी कि आप लिख देंगे minus A B minus B C minus A C. ये तो भाई ऑलरेडी प्रेजेंट था, अब जो चीजें आपने ऐड कर दी हैं उस चीजों का सब्सट्रैक्शन, तो प्लस टू ए बी का सब्सट्रैक्शन आपके पास हो जाएगा minus two A B, plus two B C का सब्सट्रैक्शन आप लिख दो माइनस टू बी सी, और प्लस टू ए सी का सब्सट्रैक्शन आप लिख दो माइनस टू ए सी, और इस तरीके से आपने इन दोनों ब्रैकेट्स को ऐसे लिख दिया है। अब फायदा क्या होगा तो ध्यान से सुनिए भाई, आपका एलएचएस वही रहेगा, A cube plus B cube plus C cube, यहां पे आपके पास हो जाएगा माइनस थ्री ए बी सी, और इधर आप ध्यान देंगे तो ये वाला ब्रैकेट तो A plus B plus C ही रहेगा, कोई चेंज नहीं। दूसरे वाले ब्रैकेट में ध्यान दो क्योंकि यही बहुत इंपॉर्टेंट है, यहां से लेकर यहां तक ये जो पूरी आपकी लाइन है, अगर ध्यान से याद करोगे तो मैंने पहले ही एनसीईआरटी के वीडियो में डिस्कस कर चुका है, ये एक्चुअली आपके पास a plus B plus C का बनता है होल स्क्वायर। तो आपने क्या लिख दिया, a plus B plus C का होल स्क्वायर। अब ध्यान से देखो यहां पे भाई, यहां पे माइनस टू ए बी है और माइनस ए बी है, तो minus A B minus A B तो वो तो हमें मिल गया, तो आप तो ए बी लिख दो, और माइनस टू है और ऊपर क्या है माइनस वन, तो उनको ऐड करोगे तो क्या मिल जाएगा आपको, आपको मिल जाएगा minus three A B. Similarly आप यहां पे देखोगे तो आपको मिल जाएगा माइनस थ्री बी सी, और यहां पे देखोगे तो आपको मिल जाएगा माइनस थ्री ए सी। जिस मॉडिफिकेशन की मैं बात कर रहा था वो यही मॉडिफिकेशन है और इसी चीज को आपको ध्यान रखना है। इसको थोड़ा सा मैं और अच्छे से अरेंज करके लिख देता हूं। ये हो जाएगा आपके पास A cube plus B cube plus C cube minus three A B C is equals to bracket के अंदर A plus B plus C, और दूसरे ब्रैकेट के अंदर इसको आप रहने दीजिए A plus B plus C का होल स्क्वायर। जबकि यहां पे आप क्या करो भाई, तीनों में माइनस थ्री को क्या ले सकते हो, कॉमन ले सकते हो, तो माइनस थ्री को आप कॉमन निकाल लो। तो आप जब माइनस थ्री को कॉमन निकाल लेते हैं तो यहां पे आपके पास बचता है A B plus B C plus A C, और आपका जो आइडेंटिटी है वो मॉडिफाई हो चुका है। यानी आपको वो ओरिजिनल आइडेंटिटी जो ये है इसको तो याद रखना ही रखना है, साथ में ये जो मॉडिफाइड वाली आइडेंटिटी है इसको भी याद रखना है, क्योंकि अगर इसको याद नहीं रखोगे तो कुछ क्वेश्चंस में आपको बहुत ज्यादा मेहनत करनी पड़ेगी, लेकिन अगर आप इसको याद रखेंगे तो क्वेश्चंस आपसे फटाफट सॉल्व हो जाएंगे। अब इसमें थोड़ी सी बातें मैं आपको और बता देता हूं। आप इस पूरी आइडेंटिटी को एक्स, वाई और जेड के टर्म्स में भी लिख सकते हैं। अरे भाई जरूरी थोड़ी है ए बी सी के टर्म्स में ही लिखे, एक्स वाई जेड के टर्म्स में भी लिख सकते हैं। कैसे, तो देखिए आप इसको कन्वर्ट कर सकते हो, ए की जगह x तो x क्यूब, b की जगह y तो ये हो गया y क्यूब, c की जगह z तो ये हो गया z क्यूब। यहां पे आपको मिल गया minus three x Y Z, जबकि इस ब्रैकेट के अंदर आप लिख सकते हैं x plus y plus z, और जब आप यहां पे आते हो तो आप इसको लिख सकते हो x plus y plus z का होल स्क्वायर। बहुत बढ़िया। जबकि यहां पे माइनस थ्री तो आपका बाहर है, और इस ब्रैकेट के अंदर आप लिख सकते हैं xy, यहां पे आप लिख सकते हैं yz, और यहां पे आप लिख सकते हैं xz। तो इस तरीके से आपने इस आइडेंटिटी के दूसरे फॉर्म को भी लिख लिया। आपको सभी कुछ याद रखने पड़ेंगे। अब मैं क्या करता हूं, मैं आपको इस आइडेंटिटी के चारों फॉर्म्स को एक एक करके लिख देता हूं, जिससे आप उनको भी कॉपी में नोट डाउन कर ले और फिर हम इन क्वेश्चंस को सॉल्व करना स्टार्ट कर सके। तो चलिए देखिए चारों फॉर्म्स इस आइडेंटिटी के, जिससे कहीं पे भी कंफ्यूजन ना बचे। तो सबसे पहला फॉर्म जो आपको याद रखना है वो याद रखना है a cube plus b cube plus c cube minus three a b c. ये क्या मिलता है आपको? ये मिलता है आपको a plus B plus C और दूसरे ब्रैकेट के अंदर आपको मिलता है a square plus b square plus c square minus A B minus B C minus A C. ये आपको पहला ब्रैकेट, ये पहला फॉर्म है। अब इसी में आप इसको एक्स वाई के रूप में भी लिख सकते हो। तो जब इसको एक्स वाई के रूप में लिखते हो तो क्या लिखते हो आप? X cube plus y cube plus z cube minus three x y z is equals to x plus y plus z और दूसरे ब्रैकेट के अंदर आप लिख सकते हैं एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर और जेड स्क्वायर। यहां पे और क्या लिख सकते हो आप? यहां पे और लिख सकते हो आप x y minus y z minus z x. तो इस तरीके से आपने एक ही आइडेंटिटी के दो फॉर्म्स लिख दिए। अब मैं तीसरे फॉर्म की बात कर रहा हूं, जहां पे जो मैंने मॉडिफाइड फॉर्म आपसे बात की थी, पहले एबीसी के फॉर्म में लिख देता हूं। तो वो बनता है आपके पास a cube plus b cube plus c cube minus three a b c, this is equal to, अच्छा ए बी सी के फॉर्म में लिख रहा हूं तो याद रखिए हर जगह ए बी सी होना चाहिए, तो a plus B plus c. जबकि यहां पे क्या बनता था, पहले तो आप ये ब्रैकेट यूज करते थे और यहां पे लिख देते आप a plus B plus c का क्या, होल स्क्वायर, और यहां पे आपने माइनस थ्री कॉमन लिया था और लिख दिया था a b plus b c plus A C. और ये है आपका तीसरा फॉर्म जो आपको याद रखना है। मैं चौथे फॉर्म की भी बात कर लेता हूं, यहां पे सुन लीजिए। जो आपका चौथा फॉर्म बनता है वो बनता है आपके पास ए की जगह x तो x क्यूब, बी की जगह y तो y क्यूब, c की जगह z तो z cube minus three x y z is equals to, यहां पे बनता है आपके पास x plus y plus z, इस ब्रैकेट के अंदर बनेगा आपके पास x plus y plus z का होल स्क्वायर, और यहां पे आपके पास बनेगा minus three times of x y, यहां पे आपको मिल जाएगा वाई जेड और यहां पे मिल जाएगा आपको जेड एक्स। ये है आपका पूरा प्रॉपर आइडेंटिटी। अब सुनिए, यहां पे ये चारों आइडेंटिटी तो आपको याद रखनी है, एक्चुअली आइडेंटिटी एक ही है, बस ये उसके अलग अलग फॉर्म्स है। याद रखिए चार अलग अलग आइडेंटिटी नहीं है, आइडेंटिटी एक है, बस रूप उसके अलग अलग है। अब इसमें मैं आपको थोड़ा सा एक और मॉडिफिकेशन सिखा देता हूं, क्योंकि उस चीज की भी हमें इस वीडियो के अंदर जरूरत पड़ने वाली है, तो इस चीज को भी अभी हम डिस्कस कर लेते हैं, जिससे आगे कहीं पे भी कोई टेंशन ना हो। अच्छा, क्या सिखा रहा हूं मैं आपको? तो मैं आपको सिखा रहा हूं एक बड़ी ही स्पेशल आइडेंटिटी। ध्यान से सुनिएगा, मैं आपको सिखा रहा हूं एक स्पेशल आइडेंटिटी। ये जो स्पेशल आइडेंटिटी है ये बड़ा ही कमाल का है, तो ध्यान से सुनना।
स्पेशल आइडेंटिटी, अब सब कुछ तीन दो फॉर्म्स में लिखे हैं मैंने, एक बार एबीसी में और एक बार एक्स वाई जेड में, तो उसी तरीके से मैं बात करूंगा, ध्यान से सुनना। स्पेशल आइडेंटिटी में आपको लिखा होगा कि भाई कोई चीज आपको गिवन होती, क्या गिवन होती, if a plus B plus C बराबर जीरो। क्या गिवन है आपको, अगर a plus B plus C बराबर है आपका जीरो। अब खुद सोच के देख लो, वन पे बात कर लो, वन वाली पे मैं बात कर रहा हूं, वन को ध्यान से फोकस करो आप। अगर आपका a plus B plus C क्या है, जीरो के बराबर है, तो खुद इमेजिन करो ये जो आपका आरएचएस है, आरएचएस में क्या चला जाएगा, जीरो चला जाएगा। जीरो में इतनी बड़ी चीज मल्टीप्लाई होगी तो कुछ आंसर आएगा क्या, नहीं, आंसर क्या आएगा, जीरो आएगा। यानी कि अगर आपका a plus B plus C बनता है जीरो तो आपका आरएचएस पूरी तरीके से हो जाता है जीरो। तो आइडेंटिटी किसमें कन्वर्ट हो गई है, ध्यान रखिएगा, आइडेंटिटी कन्वर्ट हो चुकी है a cube plus B cube plus C cube minus three A B C is equals to zero. ये है वो स्पेशल आइडेंटिटी जो आपको बहुत ज्यादा काम आने वाली है इस वीडियो के अंदर। पर ये स्पेशल आइडेंटिटी तभी लगानी है जब आपको ये चीज गिवन हो। क्या गिवन हो कि भाई आपका a plus B plus C बनता है जीरो। अगर आपका a plus B plus C zero के बराबर नहीं बनता है तो आप इस आइडेंटिटी को नहीं लगा सकते हैं। और इसका प्रूफ भी आप देख सकते हैं कि बेसिकली पहले वाले की बात करूं मैं तो वहां पे मैंने ए, बी और सी की जगह क्या रख दिया, मतलब उनके सम की जगह मैंने क्या रख दिया, जीरो रख दिया। जीरो से जब उस बड़े वाले ब्रैकेट को मैं करूंगा मल्टीप्लाई, तब भी आंसर क्या आएगा, जीरो आएगा। यानी कि आपका आइडेंटिटी जो है इस फॉर्म में कन्वर्ट हो चुका है, which means a cube plus B cube plus C cube minus three A B C is equals to zero. अब इसमें थोड़ा सा आप और मॉडिफिकेशन कर सकते हो। सर कितने मॉडिफिकेशन करवाओगे, देख लो भाई क्या मॉडिफिकेशन कर सकते हो। आप इसको लिख सकते हो a cube plus B cube plus C cube, ये minus three A B C L H S में है तो इसको आर एच एस में भेज दो, तो माइनस थ्री ए बी सी जो है वो प्लस थ्री ए बी सी में कन्वर्ट हो जाएगा। और इस तरीके से आपने अपने आइडेंटिटी का एक और मॉडिफाइड फॉर्म यहां पे लिख दिया है। तो आपको ये ऊपर वाला भी याद रखना है और ये नीचे वाला भी याद रखना है, पर दोनों कब, जब आपका a plus B plus C zero के बराबर बनता है। अब सारी बातें हमने एक्स वाई जेड में भी करी थी, ए बी सी में भी करी थी, तो यहां पे हम दूसरा सिनेरियो भी डिस्कस कर लेते हैं। दूसरा सिनेरियो आपका यह होने वाला है कि भाई आपका अगर x plus y plus z क्या हो जाए, जीरो के बराबर हो जाए, तो उस केस में आप लिख सकते हैं कि आपका x cube plus y cube plus z cube minus three x y z ये जीरो के बराबर तो होगा ही होगा। साथ में आप ये भी लिख सकते हो कि x cube plus y cube plus z cube आपका इक्वल होगा three times of x y z के फॉर्म में। तो ये थे वो सारे आइडेंटिटीज जो आपको इस वीडियो में आने वाले हैं काम। एक बार एट लेंथ पे मैं डिस्कस कर देता हूं क्योंकि इतना अच्छा डिस्कशन आपको आइडेंटिटीज पे ना किसी बुक में मिलेगा ना किसी और वीडियो में मिलेगा। तो ध्यान से देख लीजिए, ये पहली चीज थी a cube plus b cube plus c cube minus three a b c, मैंने इसको इस फॉर्म में कन्वर्ट कर दिया, इस फॉर्म में लिख दिया। उसके बाद मैंने उसी को एक्स वाई जेड के फॉर्म में लिखा है, कोई टेंशन की बात नहीं। पर जो तीसरा केस है वहां पे बहुत ही बढ़िया सा काम किया है मैंने। मेरा जो एक्स वाई जेड ये सब था, मैंने सॉरी एबीसी तो था, उनको मैंने होल स्क्वायर के फॉर्म में इस आइडेंटिटी में लिखा है। फिर मैंने एक्स वाई जेड के फॉर्म में भी लिख दिया। और फिर हमने बात करी दो एक स्पेशल आइडेंटिटी की, जहां पे अगर आपका a plus b plus c zero के बराबर बनता है तब आप क्या करते हो, और दूसरा केस जब आपका x plus y plus z zero के बराबर बनता है तब आप क्या करते हो। तो इन सारी बातों को आप ध्यान रखिएगा अगर इस वीडियो के हर एक क्वेश्चन को आप बहुत ही अच्छे से सॉल्व करना चाहते हो, वरना फिर कहानी भाई गड़बड़ हो जाएगी। चलिए अब इतनी सारी बातों को करने के बाद हम बढ़ते हैं हमारे क्वेश्चंस की तरफ। और इस पेज को मैं रब नहीं कर रहा हूं, मैं इसको रख रहा हूं। क्यों रख रहा हूं? क्योंकि भाई इस वीडियोस में जब हम क्वेश्चन करने वाले हैं तो इनमें से बीच बीच में से आइडेंटिटीज काम आएंगी ना, तो मैं भी भूल सकता हूं। वैसे तो मैं नहीं भूलूंगा, पर आपके सुविधा के लिए मैं इसको रब नहीं करता हूं और हम दूसरे पेज पे फॉलो अप कर लेते हैं। जब हमें जरूरत पड़ेगी इन आइडेंटिटीज की, हम इस पेज पे आके इस आइडेंटिटी को यहां से हम देख लेंगे। चलिए बहुत बढ़िया, अब हम बढ़ते हैं हमारे क्वेश्चंस की तरफ। पहला सवाल क्या था हमारा, देख लेते हैं। पहला सवाल था आपका ये, आपको प्रोडक्ट फाइंड करना था और प्रोडक्ट डायरेक्ट फाइंड नहीं करना है आपको, आपको आइडेंटिटी की मदद से फाइंड करना है। तो चलिए देखते हैं कि कैसे इसमें आइडेंटिटी लगाएंगे और प्रोडक्ट को हम फाइंड कर देंगे। चलिए अब देखते हैं इस सवाल को। सवाल क्या है भाई? भाई आपको प्रोडक्ट निकालना है। किसका प्रोडक्ट निकालना है? X plus y plus two z, और साथ में गिवन है आपके पास x square plus y square plus four z square minus four x y mine नहीं minus x y minus two y z minus two z x. तो पहले क्वेश्चन को स्टार्ट कैसे करेंगे ध्यान से देखिएगा। क्वेश्चन को मैं स्टार्ट करने वाला हूं। पहला जो ब्रैकेट है इसको पहले तो ऐसा बना लेता हूं और इसको लिखता हूं x, ये जो आपका y है, अभी इसको आप सिंपल सा y लिख दो, कोई टेंशन की बात नहीं, पर ब्रैकेट्स, चलो ब्रैकेट्स भी बाद में देख लेंगे, कोई टेंशन नहीं। इस 2z को भी आप 2z रहने दो इसी ब्रैकेट में, कोई टेंशन नहीं, कोई मॉडिफिकेशन की जरूरत नहीं थी, मुझे लगा था जरूरत थी इसलिए करने वाला था, पर नहीं है। अब इधर दूसरे ब्रैकेट की बात कर लेता हूं मैं। ये आपके पास क्या है? ये आपके पास है बेसिकली x का whole square, y square, y square क्या है बेसिकली आपके पास y का होल स्क्वायर, बहुत बढ़िया। आपके पास 4z स्क्वायर है, 4z स्क्वायर क्या होता है? 2z का होल स्क्वायर, ओके। अब बात आते हैं हमारे पास माइनस एक्स वाई है, तो माइनस एक्स वाई को आप लिख दीजिए ब्रैकेट के अंदर x, ब्रैकेट के अंदर ऐसे y, फिर आपके पास माइनस टू वाई जेड है तो आप इसको लिख सकते हो y और ब्रैकेट के अंदर टू जेड, और लास्ट टर्म आप आते हो माइनस टू जेड एक्स में, तो आप इसको लिख सकते हो ब्रैकेट के अंदर टू जेड और एक्स, और ऐसे आप ब्रैकेट को कर दीजिए क्लोज। अब ध्यान से सुनिए, क्वेश्चन बड़ा इंटरेस्टिंग हो जाता है यहां से।
आपका जो x है आप इसको a बोल दीजिए, जो आपका y है आप इसको b बोल दीजिए, जो आपके पास 2z है आप इसको c बोल दीजिए। क्या हो गया सर? अरे क्वेश्चन ही बदल गया भाई। ये बन गया आपके पास a plus B plus C, बहुत बढ़िया। ये क्या बन गया? ये बन गया आपके पास a स्क्वायर बन गया, इधर b स्क्वायर, इस तरफ आ गया आपके पास c स्क्वायर। यहां क्या बना भाई? यहां बना माइनस ए बी, यहां बना आपके पास माइनस बी सी और यहां बना आपके पास माइनस ए सी। अभी मैंने इसी आइडेंटिटी को डिस्कस किया था, आपको मैं फिर से दिखा देता हूं। जब ऐसा रहता है a plus B plus C multiplied by A square plus B square plus C square minus A B minus B C minus A C, ये क्या होता है? चलिए जरा देखते हैं क्या होता है। तो ये पहला वाला देखो, a plus B plus C A square B square C square minus A B minus B C minus A C होता है आपके पास A cube plus B cube plus C cube minus three A B C. तो हम क्या लिख देंगे यहां पे? हम यहां पे लिख देंगे A cube plus B cube plus C cube minus three A B C. अब क्या करो भाई, अब ए बी सी की जगह जो वैल्यूज ली थी उनको यहां पे रख दो। तो ए की जगह हो जाएगा आपके पास x का होल क्यूब, b की जगह आपके पास हो जाएगा y का होल क्यूब और c की जगह आपके पास हो जाएगा 2z का होल क्यूब। बहुत बढ़िया। यहां पे अगर आप देखोगे तो माइनस थ्री ए बी सी है, तो ए की जगह आपने रख दिया x, b की जगह रख दिया आपने y और c की जगह रख दिया आपने 2z। अब इसको फटाफट हम कर लेते हैं सॉल्व। तो जब आप सॉल्व करोगे तो यहां पे देखो ध्यान से, x क्यूब तो आपका आंसर दे देगा x क्यूब, कोई टेंशन की बात नहीं है। y क्यूब, y क्यूब आपको आंसर दे देगा y क्यूब, कोई टेंशन की बात नहीं है। 2z का होल क्यूब क्या होगा? तो भाई जब 2z का होल क्यूब निकालोगे आप तो बेसिकली 2 का क्यूब निकालोगे और z का क्यूब निकालोगे। 2 का क्यूब क्या होता है? 8 होता है और z का क्यूब z क्यूब होता है, तो ये आपको दे देगा 8z क्यूब। यहां पे नंबर्स को मल्टीप्लाई कर लो पहले और बाद में कर दो वेरिएबल्स को मल्टीप्लाई। तो नंबर है आपके पास 3 और 2, 3 2 क्या होता है? 3 2 होता है आपके पास 6, तो ये माइनस सिक्स हो गया। अब वेरिएबल्स को आप लिख दीजिए एक्स वाई जेड, यानी कि आपका जो ये प्रोडक्ट था इसको हमने फाइंड कर लिया और किसकी मदद से फाइंड करा है? तो एल्जेब्रिक आइडेंटिटी की मदद से फाइंड करा है। यानी कि इसका जो फाइनल आंसर है हम वो लिख सकते हैं, क्या लिख सकते हैं भाई? वो लिख सकते हैं x का क्यूब साथ में y का क्यूब साथ में 8z का होल क्यूब एंड और क्या लिख सकते हैं भाई? माइनस सिक्स वाई जेड। और इस तरीके से हमारा क्वेश्चन हो चुका है सॉल्व। आई होप आपको पूरा क्वेश्चन समझ में आया होगा। बड़ा ही सिंपल क्वेश्चन था जो कि हमारे आइडेंटिटी पे बेस्ड था। चलिए अब बढ़ते हैं हमारे अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल और इंटरेस्टिंग है पर है बड़ा ही सिंपल, तो चलिए मैं आपको इसको सॉल्व करके दिखाता हूं। क्वेश्चन है आपके पास two x minus y plus three z और जो दूसरा ब्रैकेट है वो तो है ही। देखिए हम इसको मॉडिफाई कैसे करेंगे, हम इसको मॉडिफाई कुछ ऐसे करेंगे, जो आपका पहला ब्रैकेट है आप इसको लिखेंगे पहले ब्रैकेट के अंदर 2x, ये जो माइनस वाई है आप इसको लिख दो प्लस ऑफ माइनस वाई। क्यों?
क्योंकि प्लस माइनस होगा आपके पास माइनस, और इसको लिख दो आप ब्रैकेट के अंदर थ्री जेड ऐसे, और इस ब्रैकेट को कर दो क्लोज। अब आ जाओ आप अपने सेकंड ब्रैकेट पे, तो सेकंड ब्रैकेट में पहला टर्म क्या है, फोर एक्स स्क्वायर है। तो फोर एक्स स्क्वायर को आप क्या लिख सकते हो भाई, फोर एक्स स्क्वायर को आप लिख सकते हो टू एक्स का होल स्क्वायर, क्योंकि जब आप टू स्क्वायर करोगे तो आपको फोर मिल जाएगा और जब आप एक्स स्क्वायर करोगे तो आपको एक्स स्क्वायर तो मिलेगा। ये जो प्लस वाई स्क्वायर है आप इसको लिख दीजिए माइनस वाई का होल स्क्वायर। इसके पीछे रीजन ये है कि जब आप माइनस का होल स्क्वायर करते हो तो माइनस कन्वर्ट हो जाता है प्लस में, और वाई स्क्वायर तो आपको वाई स्क्वायर दे ही देगा। नाइन जेड स्क्वायर है, नाइन जेड स्क्वायर को आप लिख दोगे थ्री जेड का क्या होल स्क्वायर, बहुत बढ़िया, क्योंकि थ्री स्क्वायर आपको नाइन देगा, जेड स्क्वायर आपको जेड स्क्वायर देगा। जब मैं इन बाकी टर्म्स की बात करूं जो कि मेरे पास है two x y, three y z और माइनस सिक्स एक्स जेड, इनको देखो मैं क्या करने वाला हूं, इनको मैं ऐसा कुछ करने वाला हूं, माइनस टाइम्स ऑफ, ध्यान से देखना मैंने स्टार्ट कहां से किया है, मैंने स्टार्ट माइनस से किया है। एक ब्रैकेट के अंदर लिख देता हूं x और दूसरे ब्रैकेट के अंदर लिख देता हूं माइनस वाई। अब होगा क्या, माइनस इंटू माइनस बना देगा इसको यहां पे प्लस, और x इंटू वाई तो एक्स वाई बना ही देगा। अच्छा इसमें एक गलती हो गई छोटी सी, आप x मत लिखिए, आप इसकी जगह लिखिए ब्रैकेट के अंदर टू एक्स, क्योंकि x वाला टर्म क्या है भाई, x वाला टर्म आपके पास टू एक्स है, तो आप लिखो, लिखोगे minus two x into minus y. चलिए बहुत बढ़िया, अब आते हैं हमारे लास्ट नेक्स्ट टर्म पे थ्री वाई जेड। तो थ्री वाई जेड को आप लिख दोगे माइनस वापस से यूज करना है, आप y के लिए हमेशा माइनस वाई का यूज करोगे, और z के लिए क्या टर्म है, थ्री जेड का टर्म है, तो आप ब्रैकेट में ऐसे थ्री जेड को लिख दोगे। अब आ जाते हैं हम हमारे लास्ट टर्म के लिए। लास्ट टर्म पे पहले से ही माइनस है तो हमें कुछ भी करने की जरूरत नहीं है। सिक्स एक्स है तो x वाला टर्म क्या था, टू एक्स था, तो आपने ब्रैकेट के अंदर टू एक्स लिख दिया, जबकि z वाला टर्म क्या था, थ्री जेड था, तो आपने ब्रैकेट के अंदर थ्री जेड लिख दिया। एंड ऑब्वियस सी बात है जब आप इसको सॉल्व करोगे तो टू थ्री आपको मिल जाएगा सिक्स एक्स इंटू जेड आपको मिल जाएगा एक्स जेड। अब क्या भाई, इतनी सारी कहानी बात कर ली, इसके बाद सब्सटीट्यूशन का हम करो, करेंगे इस्तेमाल। जो हमारा टू एक्स है आप इसको छोटा वाला ए बोल दीजिए, जो आपका माइनस वाई है याद रखिएगा माइनस वाई को मैंने बोला है छोटा वाला बी, जो आपके पास थ्री जेड है आप इसको बोल दीजिए स्मॉल सी। तो हर जगह इन चीजों को कर दीजिए आप फटाफट सब्सटीट्यूट, तो ये वाला क्वेश्चन कन्वर्ट हो जाएगा, ये बन जाएगा a plus B plus C में, जबकि दूसरा ब्रैकेट आपका कन्वर्ट हो जाएगा a square plus B square plus C square minus A B minus B C minus A C. अब ये तो भैया बन गई आइडेंटिटी जो कि हमें आंसर देता है ए का होल क्यूब प्लस बी का होल क्यूब प्लस सी का whole cube minus three A B C.
अब ए की जगह क्या रखोगे, तो ए की जगह 2x रखोगे, तो रख दो यहां पे, ये हो जाएगा आपके पास 2x का होल क्यूब। बी की जगह क्या रखोगे, माइनस वाई रखोगे, तो ये हो जाएगा आपके पास माइनस वाई का होल क्यूब। सी की जगह आप 3z रखोगे तो ये हो जाएगा आपके पास 3z का होल क्यूब, और यहां पे आपके पास है माइनस थ्री ए बी सी, तो माइनस थ्री बाहर रखो, ए की जगह आप रख दो 2x, बहुत बढ़िया, बी की जगह आप रख दो माइनस वाई, कोई टेंशन की बात नहीं, और सी की जगह आप रख दो थ्री जेड, कोई भी टेंशन की बात नहीं है। अब इसको फटाफट हम कर लेते हैं सॉल्व। 2x का होल क्यूब है तो 2x का होल क्यूब कैसे निकालोगे, आप करोगे 2 का क्यूब और आप करोगे x का क्यूब, तो 2 का क्यूब होता है आपके पास 8, x का क्यूब होता है x cube, कोई टेंशन की बात नहीं। माइनस वाई का होल क्यूब है। अब बच्चों ये बात आप जानते हो कि जब भी माइनस पे होल क्यूब चढ़ा होता है तो माइनस बाहर आ जाता है, बाहर पहले से ही प्लस बैठा हुआ था, माइनस अंदर से आया है तो प्लस माइनस कन्वर्ट हो जाएगा माइनस में, तो ये आंसर आपको दे देगा माइनस वाई क्यूब। इसका एक्सप्लेनेशन आपको क्लियर होना चाहिए, बहुत बार एक्सप्लेन कर चुका हूं मैं। थ्री जेड का होल क्यूब है तो भाई आप पहले करोगे थ्री का होल क्यूब और फिर आप करोगे जेड का होल क्यूब, तो थ्री का होल क्यूब होता है आपके पास 27, तो ये बन जाएगा आपके पास 27 जेड क्यूब, और जेड का क्यूब तो जेड का क्यूब होता ही है। अब यहां पे जरा नंबर्स का मल्टीप्लीकेशन पहले, वेरिएबल्स का मल्टीप्लीकेशन बाद में। पहले तो साइन देख लो भाई, एक माइनस पहले से ही बाहर बैठा है और एक माइनस वाई के साथ है, तो माइनस माइनस मल्टीप्लाई होके प्लस बना देगा, तो आंसर तो यहां पे प्लस में मिलेगा आपको। और दूसरी बात यहां पे भाई प्लस में तो आंसर मिल गया, अब नंबर्स का मल्टीप्लाई कर लो। नंबर्स देखो जरा, तीन है, दो है और तीन है, तो थ्री टू जा होता है सिक्स और सिक्स थ्री जा होता है आपके पास एटीन, तो यहां पे आपको मिल जाएगा नंबर्स के टर्म्स में 18। अब अगर वेरिएबल्स का करोगे आप मल्टीप्लाई तो x है, y है, z है, माइनस वाई का टेंशन मत लो, माइनस वाई पहले ही मैं मल्टीप्लाई कर चुका हूं, तो वेरिएबल्स को आप मल्टीप्लाई कर दोगे तो ये हो जाएगा x into Y into Z, यानी कि जो आपका फाइनल आंसर है वो यहां पे आ चुका है। इसको मैं ऊपर भी लिख देता हूं क्लैरिटी के लिए। तो आपका फाइनल आंसर क्या है, फाइनल आंसर है eight x cube minus y cube, साथ में क्या है भाई, साथ में है ट्वेंटी सेवन जेड क्यूब, और क्या है आपके पास, और है आपके पास प्लस एटीन एक्स वाई जेड। और इस तरीके से हमारा ये क्वेश्चन भी हो जाता है सॉल्व। I hope आपको सारे स्टेप्स क्लियर हैं और कैसे हमने आइडेंटिटी लगाई ये चीज भी आपको पूरी तरीके से क्लियर है। चलिए बढ़िया, अब हम बढ़ते हैं एक और सवाल की तरफ। सवाल आ चुका है एप्लीकेशन बेस्ड, यानी कि अब आपको एक्सपांशन या वही आइडेंटिटी नॉर्मल लगाने की जरूरत नहीं है, अब थोड़ा एप्लीकेशन बेस्ड क्वेश्चन आया है। चलिए देखते हैं क्वेश्चन क्या है। क्वेश्चन कुछ ऐसा है कि आपको दिया गया है कि a plus B plus C जो है सिक्स के बराबर है। बहुत बढ़िया। आपको यह भी दिया गया है कि A B plus B C plus C A ये 11 के बराबर है। बहुत बढ़िया।
आपको वैल्यू निकालनी है। वैल्यू किसकी निकालनी है भाई? वैल्यू निकालनी है आपको a cube plus b cube plus c cube minus three a b c की। तो ध्यान से देखिए हम इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करने वाले हैं। तो जिस चीज की वैल्यू आपको निकालनी है आप क्वेश्चन वहीं से स्टार्ट करो। वैल्यू किसकी निकालनी है भाई? वैल्यू निकालनी है आपको a cube plus b cube plus c cube minus three a b c की। यह चीज क्या होती है, जब इसको आप एक्सपांड करते हो, आइडेंटिटी लगाते हो, तो यह होता है आपके पास a plus b plus c और दूसरे ब्रैकेट के अंदर बनता है आपके पास a square plus b square plus c square minus a b minus b c minus a c. लेकिन भाई आपके पास वैल्यू तो सिर्फ इनकी और इनकी गिवन है। अब क्या करोगे, कैसे सॉल्व करोगे? तो सर आपने इस आइडेंटिटी का एक तीसरा फॉर्म भी सिखाया था, याद नहीं आ रहा मुझे कौन से फॉर्म की बात कर रहे हो आप। तो सर ये वाला फॉर्म जो आपने सिखाया था थर्ड वाला, मैं इस फॉर्म की बात कर रहा हूं। जब a cube plus b cube plus c cube minus three a b c होता है तो आंसर बनता है आपके पास a plus b plus c और दूसरे ब्रैकेट के अंदर बनता है आपके पास a plus b plus c का होल स्क्वायर और फिर आपके पास बनता है minus three times of a b plus b c plus a c. इसी चीज का मैं इस्तेमाल करने वाला हूं इस क्वेश्चन में, तो ध्यान से देखना। ये तो मैंने नॉर्मल फॉर्म लिखा है फर्स्ट वाला, अब मैं लिखने वाला हूं थर्ड फॉर्म जो कि होता है आपके पास a cube plus b cube plus c cube minus three a b c. This is equal to what? This is equal to a plus b plus c. दूसरे ब्रैकेट के अंदर आपके पास बनेगा a plus b plus c का होल स्क्वायर और लास्ट में माइनस थ्री को आप ले लेते हो कॉमन और अंदर बचता है a b plus b c plus a c. I hope अब आपको समझ आया होगा कि मैंने वो आइडेंटिटी को मॉडिफाई क्यों करा था, क्योंकि अगर मैं वहां पे नहीं करता तो मुझे यहां पे करना पड़ता जो थोड़ा सा ज्यादा महंगा पड़ जाता, इसीलिए मैंने वहां पे एक बार कर दिया और आपको एक नई आइडेंटिटी ही बता दी। चलिए अब इस चीज की वैल्यू यानी कि आपको एलएचएस की वैल्यू निकालनी है ना, तो आरएचएस में चीजों को सब्स्टिट्यूट कर दो, सब तो गिवन है आपको, आपको a plus b plus c given है, आपको इस चीज की भी वैल्यू गिवन है, तो फटाफट हम कर देते हैं सब्स्टिट्यूट, तो आंसर हो जाएगा यहां पे आपको मिलेगा सिक्स क्योंकि वैल्यू गिवन है, यहां पे आपको मिल जाएगा सिक्स का होल स्क्वायर, ये भी आपको गिवन है, जबकि यहां पे आपको मिलेगा थ्री इंटू सिक्स। अब फटाफट हम इसको सॉल्व करते हैं। यहां पे बाहर है सिक्स, अंदर सिक्स का होल स्क्वायर कितना होता है, तो सिक्स का होल स्क्वायर होता है आपके पास थर्टी सिक्स, थ्री सिक्स का कितना होता है भाई, एटीन होता है। बहुत बढ़िया। अब इसको और सॉल्व करोगे आप तो थर्टी सिक्स माइनस एटीन होगा आपके पास एटीन, तो ये सिक्स इंटू एटीन हो गया।
और जब आप 18 इंटू सिक्स करते हो तो आई थिंक 108 आंसर आता है, अगर आपको 18 का टेबल याद होगा, वरना चेक कर लेते हैं। 8 सिक्स होता है 48 का 8, 4 गया ऊपर, 6 प्लस 1 4 10, तो आंसर आ चुका है आपके पास 108। यानी कि जो क्वेश्चन आपको इसकी वैल्यू फाइंड करने को बोली गई थी, हमने वैल्यू फाइंड कर ली और वैल्यू कितना आया भाई, वैल्यू आया 108। और ये पूरा प्रोसेस, ये पूरी आइडेंटिटी अगर आपको नहीं मालूम होती ना तो आप तो इस क्वेश्चन को सॉल्व नहीं ही कर पाते, इसीलिए मैंने आपको आइडेंटिटीज ऑलरेडी सिखा दी हैं। चलिए अब इस क्वेश्चन का डिस्कशन करने के बाद आप वीडियो को पॉज करके सारी बातें जरूर लिखना, क्योंकि इतना बढ़िया discussion I am damn sure आपको कहीं पे भी नहीं मिलेगा। चलिए बहुत बढ़िया, अब आते हैं हम अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल, इसको हम थोड़ी देर बात करेंगे, इसको हम थोड़ी देर बात करेंगे, अभी हम इंट्रोड्यूस नहीं कर रहे हैं। अभी हम इस सवाल की बात कर लेते हैं, जो अभी सवाल मैंने ये छोड़ा है इसको हम थोड़ी देर बाद बात करते हैं, क्योंकि सवाल बड़ा स्पेशल है। चलिए अभी बात कर लेते हैं इस क्वेश्चन की कि भाई आप इस क्वेश्चन को कैसे सॉल्व करोगे, इसकी वैल्यू कैसे फाइंड करोगे। तो ध्यान से देखना कि भाई मैं इसकी वैल्यू कैसे फाइंड करूंगा, ध्यान से देखिएगा। तो आपको क्या क्या गिवन है पहले हम वो लिख ले देते हैं। भाई आपके पास गिवन है कि a plus B plus C जो है वो 15 के बराबर है, बहुत बढ़िया। एक और चीज आपके पास गिवन है, वो गिवन है आपके पास a square plus B square plus C square, वो गिवन है आपके पास 83, बहुत बढ़िया। आपको वैल्यू किसकी फाइंड करनी है, तो आपको जो वैल्यू फाइंड करनी है वो वैल्यू फाइंड करनी है आपको a cube plus B cube plus C cube minus three A B C की। तो आप जानते हो कि क्वेश्चन आप यहीं से स्टार्ट करने वाले हो, तो चलिए यहीं से स्टार्ट करते हैं हमारे क्वेश्चन को। तो हमारा जो क्वेश्चन है वो है a cube plus B cube plus C cube minus three A B C, ये कितने के बराबर होगा? तो भाई ये बराबर होगा आपके a plus B plus C और दूसरे ब्रैकेट के अंदर अवेलेबल रहता है आपके पास a square plus B square plus C square, यहां पे रहता है आपके पास minus A B minus B C और माइनस ए सी। अब ध्यान से देखते जाना, अभी क्वेश्चन बस स्टार्ट हुआ है। तो एलएचएस को तो वही रख दो भैया, उस चीज को निकालनी है, तो एलएचएस चेंज नहीं होगा, यानी कि a cube plus B cube plus C cube minus three A B C. अब यहां पे बात करोगे तो ब्रैकेट, पहले ब्रैकेट के अंदर a plus B plus C रहने दो, क्योंकि इसकी वैल्यू तो आपको गिवन है। बहुत बढ़िया, आपने यहां पे रहने दिया। यहां पे आप अपने a square plus B square plus C square को भी रहने दीजिए, क्योंकि उसकी भी वैल्यू आपको क्या है भाई, गिवन है। तो आप ऐसे लिख दीजिए ब्रैकेट के अंदर a square plus B square plus C square. Problem यहां पे होने वाली है, ध्यान से सुनिएगा। इन तीनों टर्म्स में से मैं माइनस को निकालने वाला हूं कॉमन। ध्यान से सुनो मैंने क्या बोला, इन तीनों टर्म्स में से मैं माइनस को निकालने वाला हूं कॉमन, तो मैंने माइनस को कॉमन निकाल लिया, तो क्या बचा मेरे पास? बचा ए बी, यहां पे बचा बी सी और यहां पे बचा ए सी। बहुत बढ़िया, पर प्रॉब्लम यह है कि वैल्यू तो मैं निकाल लेता, यहां पे a plus B plus C रख देता 15, यहां पे a square plus B square plus C square रख देता 83, पर यार ये चीज तो है ही नहीं मेरे पास, a b plus B C plus A C. अब मैं कहां से फाइंड करूं a b plus B C plus A C? तो इस पार्ट को जो है हम थोड़ा सा हटके सॉल्व कर लेते हैं, जिससे इसकी वैल्यू निकल जाती, तो यहां पे हम प्लेस करते और आंसर निकाल लेते। तो चलिए अब इसकी वैल्यू कैसे फाइंड करें, हम ये बात थोड़े से आगे करते हैं। चलिए किसकी वैल्यू फाइंड करनी थी आपको? A B plus B C plus A C की। बहुत बढ़िया, ध्यान से सुनना भाई, जब भी आपको A B plus B C plus A C या A square plus B square plus C square ऐसी चीजें दी हो तो कहां से स्टार्ट करो, ध्यान से सुनो, स्टार्ट करोगे आप a plus B plus C के होल स्क्वायर से। अगर आप a plus B plus C का होल स्क्वायर करते हैं तो आपको मिलता है, क्या मिलता है सर? हमको मिलता है a square, फिर मिलता है b square, फिर मिलता है c square, फिर क्या मिलता है? फिर मिलता है two times of A B, two times of B C और मिलता है हमें टू टाइम्स ऑफ ए सी। ये बेसिकली एक आइडेंटिटी है और आप जानते हो ये आइडेंटिटी कहां पे डिस्कस की गई है, तो उन प्लेलिस्ट को एनसीईआरटी वालों को जरूर देख लिया करना। चलो बहुत बढ़िया, अब ध्यान से सुनो, यहां पे a plus B plus C का होल स्क्वायर है, कोई टेंशन की बात नहीं, रहने दो। इधर क्या है तुम्हारे पास भाई? इधर तुम्हारे पास है a square plus B square plus C square, इसको भी रहने दो, कोई टेंशन की बात नहीं। यहां पे आखिरी तीन टर्म्स देखो, टू है, टू है, टू है, कॉमन है टू, तो टू को बाहर निकाल लो जरा, तो टू को जरा बाहर निकालोगे तो अंदर क्या बचेगा भाई? ए बी बचेगा, बीसी बचेगा और एसी बचेगा। आप ध्यान से सुनना कहानी, क्वेश्चन में कुछ कुछ गिवन था, हाँ हाँ सर कुछ तो गिवन था, A square plus B square plus C square भी गिवन था और A plus B plus C भी गिवन था। तो कितना गिवन था? तो A plus B plus C जो गिवन था वो 15 के बराबर गिवन था, जबकि A square plus B square plus C square जो गिवन था वो 83 के बराबर गिवन था। बहुत बढ़िया, इन चीजों को कर दो जरा प्लेस इसमें, तो यहां पे तुम्हारे पास हो जाएगा 15 का होल स्क्वायर, यहां पे हो जाएगा आपके पास 83, यहां पे रहने दो two times of A B plus B C plus A C, क्योंकि जो सारी लड़ाई लड़ रहे हैं हम वो इसकी वैल्यू फाइंड करने के लिए ही है। चलिए अब ध्यान से देखिए, इधर आपके पास 15 का होल स्क्वायर है, 15 का होल स्क्वायर निकालते हैं तो आपको कितना मिलता है? अरे सर हमको याद थोड़ी है होल स्क्वायर, तो यहां पे निकाल लो भाई 15 का होल स्क्वायर मतलब 15 इंटू फिफ्टीन करोगे तो आपको आंसर मिल जाएगा 225। नहीं भरोसा होता है तो 15 और 15 को कर लो मल्टीप्लाई, 5 5 होता है 25, ऊपर गया 2, 5 प्लस 2 7, यहां पे हो गया 15, इसको ऐड कर लो 5 7 प्लस 5 12 1 2, ये हो गया देखो 225। तो क्या कर दो यहां पे लिख दो भाई आप 225। बहुत बढ़िया, इस तरफ आपके पास ऑलरेडी 83 गिवन है, यहाँ पे टू टाइम्स ऑफ क्या गिवन है, A B plus B C plus A C. अब क्या करोगे, बड़ा ही आसान काम करोगे, ये जो 83 आरएचएस में है इसको एलएचएस में लेके आ जाओ, यानी कि ये हो जाएगा 225 minus 83 is equal to two times of A B plus B C plus A C. अब क्या करोगे दादा, अब ये करोगे कि 225 में से 83 को कर दोगे सब्सट्रैक्ट। तो जल्दी से हम 225 में से 83 को सब्सट्रैक्ट कर देते हैं। तो ऊपर है 225, नीचे है 83, 5 में से 3 घटाओगे तो 2 होगा, 1 ये बनेगा 12, 8 4 होता है 12, 1 में से 0 गया 1, तो आंसर बन गया आपके पास 142। तो यहां पे क्या लिख दोगे, यहां पे आप लिख दोगे 142 is equal to 2 times of A B plus B C plus A C. इसके बाद क्या भाई, ये 2 मल्टीप्लाई में है बेसिकली, तो इधर लाओगे तो किसमें आ जाएगा, डिवाइड में। तो इसको मैं क्या लिख सकता हूं, इसको मैं लिख सकता हूं, क्या लिख सकता हूं, 142 अपॉन 2। और 142 अपॉन 2 को जब आप डिवाइड करते हो तो आपके पास मिल जाता है 71, यानी कि आपका जो A B plus B C plus A C है वो आंसर दे चुका है। और कितना दे चुका है, वो आपको दे चुका है 71। और इसी चीज की तो हमें जरूरत थी। क्यों जरूरत थी, क्योंकि इसको ही तो हम यहां पे पुट कर देंगे। चलिए अब देखते हैं, आपको एलएचएस को सॉल्व करना था, यानी आपका जो A cube plus B cube plus C cube minus three A B C आपको जो मिलेगा। बाहर देखो भाई A plus B plus C है, A plus B plus C कितने के बराबर है, 15 के बराबर है। तो यहां पे आप रख दो 15 को। अब इस ब्रैकेट के अंदर आ जाओ जरा, A square plus B square plus C square है, इसकी वैल्यू भी गिवन है क्या, 83 गिवन है, तो यहां पे 83 को रख दो। यहां पे A B plus B C plus A C, अरे इसकी वैल्यू तो अभी निकाले हो, कितना निकाले हो भाई, 71 निकाले हो, तो यहां पे 71 को रख दो। अब फटाफट इसको सॉल्व करते हैं, तो यहां पे आपके पास बाहर है 15, अंदर है 83 माइनस 71, तो 83 में से 71 को घटाना नहीं आता है तो इधर सीख लो भाई, 3 में से 1 गया 2, 8 में से 7 गया 1, तो इधर बना 12, तो 15 इंटू 12। अब 15 को 12 से मल्टीप्लाई करना नहीं आता है तो 15 टेंजा होता है 150, और ये हो जाएगा आपके पास 150 नहीं 180, मल्टीप्लाई करना सीखो। और इस तरीके से जो भी चीज आपको बोली गई थी आपने उस चीज को निकाल लिया है, और ये सारे स्टेप्स आपको करने आने चाहिए अगर आप rd sharma book को सक्सेसफुली सॉल्व करना चाहते हो, वरना भाई कहानी गड़बड़ हो जाएगी। सारे स्टेप्स एक बार रिकैपिचुलेट मैं कर देता हूं। तो इस चीज की वैल्यू फाइंड करनी थी, इस चीज की वैल्यू के लिए मैंने यहां पे आइडेंटिटी को लगा दिया, लगाते गया लगाते गया लगाते गया और इस चीज को ऑब्टेन कर ली। इसके बाद मैंने बोला इसको थोड़ा सा ऐसा अरेंज कर दो और प्रॉब्लम हो गई कि हमारे पास A B plus B C plus A C की वैल्यू नहीं थी। तो मैंने बोला कोई बात नहीं, वैल्यू नहीं थी तो हम निकाल लेंगे। और हमने कैसे निकाली, हमने कुछ ऐसे निकाली कि हमने a plus B plus C का कर दिया होल स्क्वायर, जो कि बनता है आपके पास a square plus B square plus C square plus two times of A B plus two times of B C plus two times of A C. वहां पे थोड़ा आपने क्या करा, आपने वैल्यूज पुट करी बेसिकली और आपने इसकी वैल्यू निकाल ली। जब इसकी वैल्यू आपसे निकल गई तो आपने कहां पे प्लेस कर दिया भाई, आपने अपने ओरिजिनल क्वेश्चन यानी कि यहां पे प्लेस कर दिया, इसको फर्दर सॉल्व करा और आपके पास आंसर आ चुका है। I hope ये क्वेश्चन भी आपको पूरी तरीके से क्लियर है, कहीं पे भी थोड़ा सा कंफ्यूजन भी नहीं होना चाहिए। चलिए अब डिस्कस करते हैं हम कुछ और क्वेश्चंस को। जैसा कि मैंने आपको बोला था कि भाई इस क्वेश्चन को मैं थोड़ी देर बाद डिस्कस करूंगा। इनफैक्ट एक ये क्वेश्चन अभी डिस्कस करने वाले हैं, एक ये और एक ये। अच्छा, इस क्वेश्चन को चलिए पहले इसको सॉल्व कर लेते हैं, फिर उनको डिस्कस कर रहे हैं। सर आप उनको पीछे क्यों कर रहे हो, नहीं सॉल्व करोगे क्या बाद में? मैं करूंगा, पर उन क्वेश्चंस में स्पेशल आइडेंटिटी को मैं लगाने वाला हूं और जानबूझ के मैं स्पेशल आइडेंटिटी वाले क्वेश्चन को लास्ट में रख रहा हूं, जिससे मैं उनमें आपको ट्रिक सिखा सकूं कि ट्रिक क्या होती है। ऑल्दो मैंने वीडियो के स्टार्टिंग में ही स्पेशल आइडेंटिटी को डिस्कस कर चुका है, पर फिर भी जब मैं वो क्वेश्चन करूंगा तो आपको मैं वो डिस्कस करके दिखाऊंगा। चलिए फिलहाल आपके पास कुछ ऐसा क्वेश्चन है भाई, आपके पास x plus y plus z की वैल्यू गिवन है वन, आपके पास x y y z z x इन तीनों के सम की वैल्यू गिवन है माइनस वन, आपके पास x into y into z की वैल्यू गिवन है माइनस वन। आपको वैल्यू कैलकुलेट करनी है x cube plus y cube plus z cube की। बड़ा ही आसान सवाल है, फटाफट मैं इसको आपको सॉल्व करके दिखा देता हूं, देखिएगा ध्यान से। भाई आपको वैल्यू किसकी कैलकुलेट करनी है, x cube plus y cube plus z cube की। पर क्वेश्चन यहां से मत स्टार्ट करो, कहां से स्टार्ट करें सर? क्वेश्चन आप यहां से स्टार्ट करो, x cube plus y cube plus z cube minus three x y z. अरे ये तो आइडेंटिटी है सर, क्या होती है भाई? ये होती है आपके पास x plus y plus z और दूसरे ब्रैकेट के अंदर बनती है एक्स स्क्वायर और क्या बनती है भाई, एक्स स्क्वायर के साथ बनती है आपके पास वाई स्क्वायर और फिर बनती है जेड स्क्वायर और फिर आपके पास होता है minus x y minus y z minus z x. पर अगर ये आइडेंटिटी यहां पे लगाओगे तो बात नहीं बनेगी, आंसर नहीं आएगा। तो कौन सी लगाएं भाई? जो चौथी वाली सिखाई थी ना मैंने, चौथी वाली आइडेंटिटी, उसको लगाओ। कौन सी वाली चौथी है भाई? ये वाला फॉर्म आपको यहां पे लगाना पड़ेगा, तब जाके आंसर आएगा। तो देख लो इसका form x cube plus y cube plus z cube minus three x y z होता है आपके पास, ब्रैकेट के अंदर x plus y plus z और दूसरे ब्रैकेट के अंदर x plus y plus z का whole square minus three times of x y y z z x. चलिए अब इसको हम यहां पे करते हैं अप्लाई। तो हमारा जो आइडेंटिटी है फोर्थ वाला वो था क्या, x cube plus y cube plus z cube. यहां पे क्या था, यहां पे था Minus three x y z. बहुत बढ़िया, यहां पे आप अपने ब्रैकेट के बाहर x plus y plus z को लिखे रखिए। अगर इस ब्रैकेट का आपको ध्यान है तो ये था x plus y plus z का होल स्क्वायर, और यहां पे क्या था भाई, माइनस थ्री बाहर निकालो, अंदर था आपके पास एक्स वाई, वाई जेड और जेड एक्स। बहुत बढ़िया, इस तरीके से आपने चीजों को कर लिया है मॉडिफाई, क्वेश्चन को लिया है लिख। अब क्या करो, बड़ा ही आसान काम है, ध्यान से सुनना भाई। चीजें आपको ऑलरेडी गिवन है, कहां गिवन है देखो तो जरा, x plus y plus z given है, ध्यान से देखना, ये मेरा एलएचएस में रखता हूं x cube plus y cube plus z cube, ध्यान से देखो जरा, x into y into z ये भी गिवन है तो रख दो ना, तो minus three into minus one, x y z की जगह मैंने क्या रखा माइनस वन। यहां पे देखो x plus y plus z है, इसकी भी वैल्यू कितनी गिवन है वन, तो रख दो भाई वन। ब्रैकेट के अंदर बात कर रहा हूं मैं, तो x plus y plus z का होल स्क्वायर है, तो बेसिकली वो वन का क्या हो जाएगा, होल स्क्वायर हो जाएगा। बहुत बढ़िया, यहां पे आपके पास minus three times of x y plus y z plus z x है, तो खुद सोच के देखो x y plus y z plus z x की वैल्यू कितनी है माइनस वन, तो यहां पे भी यूज कर लो क्या बच्चों माइनस वन। बहुत बढ़िया, देखते जाना आप क्वेश्चन को आगे। यहां पे इसको आप सॉल्व करोगे तो ये तो आपके पास बन जाएगा x cube plus y cube plus z cube minus three into minus one कितना होता है भाई प्लस थ्री होता है, तो यहां पे लिख दो आप प्लस थ्री। बहुत बढ़िया, ये वन आपका बाहर ही रहेगा, अंदर की बात करता हूं भाई मैं, वन का होल स्क्वायर वन बनता है, minus three into y minus one क्या बनेगा प्लस थ्री बनेगा। बहुत बढ़िया, अब देखो जरा इसको और सॉल्व कर लेते हैं, तो ये बनेगा आपके पास x cube plus y cube plus z cube plus three is equal to, यहां तो वन बाहर है, वन प्लस थ्री क्या बनेगा थ्री बनेगा, कोई टेंशन की बात नहीं। और सॉल्व करो जरा इसे फटाफट, ये बनेगा आपके पास x cube plus y cube plus z cube plus three बराबर वन थ्री जा बनेगा क्या, वन थ्री जा बनेगा थ्री। अरे सर आपने गलती कर दी, वन प्लस थ्री तो फोर होता है सर, तो अच्छा फोर लिख दो, तो वन फोर जा कितना बन गया, वन फोर जा भी फोर बन गया। अब ये जो थ्री प्लस में है इसको उस तरफ भेज दोगे तो किसमें आ जाएगा, माइनस में आ जाएगा, और फोर माइनस थ्री कितना होता है वन होता है, और इस तरीके से जो आपका आंसर है वो आ चुका है, यानी कि x cube plus y cube plus z cube जो होगा आपको आंसर एज वन देगा। I hope आपको ये क्वेश्चन भी पूरी तरीके से क्लियर है और कहीं पे भी थोड़ा सा भी कंफ्यूजन आपके दिमाग में नहीं है। कौन सी आइडेंटिटी यूज करी थी भैया हमने, तो फोर्थ वाली यूज करी थी जो मैंने आपको क्लास की स्टार्टिंग में ही, वीडियो की स्टार्टिंग में ही बता चुका था। I hope कि कहीं पे भी थोड़ा सा भी कंफ्यूजन नहीं बचना चाहिए, क्योंकि अगर आप rd sharma book को सॉल्व करते हैं तो ये आइडेंटिटी, ऐसे क्वेश्चन आप बार बार एनकाउंटर करते हो। चलो इसी के साथ इस क्वेश्चन को रब करते हैं और अब आते हैं हम हमारे अगले सवाल पे। अब जैसा कि मैंने बोला था आपके लिए लास्ट में मैं कुछ क्वेश्चंस को छोड़ रहा हूं। कौन से क्वेश्चन? एक तो आपके इस सवाल से हम स्टार्ट करेंगे, इस सवाल को हम सॉल्व करेंगे।
इसको सॉल्व करने के बाद इसको करेंगे और लास्ट में हम करेंगे इसको। तो ये जो तीन सवाल हैं बड़े ही स्पेशल सवाल हैं। अब इनको देखते हैं कि हम इनको कैसे सॉल्व करें। अब इस क्वेश्चन में क्या करना है, तो भाई जो आपको मैंने एक आइडेंटिटी बताई थी, याद है आपको कौन सी आइडेंटिटी? ये वाली a plus b plus c is equals to zero. तो आपका a cube plus b cube plus c cube होता है three times of A B C. इसी चीज को हम करने वाले हैं यहां पे इस्तेमाल, कैसे चलिए देखते हैं। तो भाई क्वेश्चन क्या था आपके पास? क्वेश्चन था आपके पास 30 का होल क्यूब, यहां पे आपको गिवन है 20 का होल क्यूब और यहां पे आपको गिवन है माइनस फिफ्टी का होल क्यूब। चलिए क्वेश्चन में कुछ चेंजेस करते हैं हम। 30 के होल क्यूब को तो भाई 30 का होल क्यूब रहने देते हैं, कुछ नहीं कर सकते हैं। 20 के होल क्यूब को भी 20 का होल क्यूब रहने देते हैं। ये जो 50 का होल क्यूब है मैं इसको ऐसा लिख सकता हूं। कैसे लिख सकता हूं भाई? तो माइनस का होल क्यूब चढ़ेगा तो माइनस बाहर आएगा, बाहर प्लस है तो प्लस माइनस वापस से क्या हो जाएगा, माइनस हो जाएगा। तो ये जो ऊपर वाली चीज है माइनस फिफ्टी होल क्यूब, उसको मैंने लिख दिया प्लस ऑफ ब्रैकेट के अंदर माइनस फिफ्टी का होल क्यूब। अभी खत्म नहीं हुई है कहानी। अब जो आपका थर्टी है, अब इसको मान लो स्मॉल ए, जो आपका 20 है इसको मान लो आप स्मॉल बी, और जो आपका माइनस फिफ्टी है आप इसको मान लो स्मॉल सी। इससे क्या हो गया, तो ध्यान से देखिए, इससे क्वेश्चन कन्वर्ट हो चुका है a cube plus b cube plus c cube में। अब आएगा वो हमारा स्पेशल आइडेंटिटी। कैसे? तो आपने ए क्या माना है? आपने ए माना है 30 को, आपने बी किसको माना है? आपने बी माना है 20 को, और आपने सी किसको माना है? तो आपने माना है माइनस फिफ्टी को। जरा a plus b plus c की वैल्यू निकालो, किसकी? A plus B plus C की। तो यहां पे क्या हो जाएगा, a है आपका 30, b है आपके पास 20 और c है आपके पास माइनस फिफ्टी। तो इन तीनों को जब आप ऐड करोगे तो 30 plus 20 50 plus minus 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 50, 50 minus 50 हो गया जीरो, और आपका a plus B plus C क्या हो गया, आपका a plus B plus C आ गया जीरो। अब क्योंकि a plus B plus C zero है तो स्पेशल आइडेंटिटी लग जाएगी, जो कि कहती थी हमें if a cube plus b cube plus c cube is, if a plus b plus c is equal to 0, then a cube plus b cube plus c cube is equals to 3 times of a b c। अब यहां पे जाके आप a की वैल्यू, b की वैल्यू और c की वैल्यू इसको रख दीजिए, यानी कि हो जाएगा 3 टाइम्स ऑफ a। a कितना है वो हो जाएगा 30, b कितना है b हो जाएगा 20 और c हो जाएगा आपके पास माइनस फिफ्टी। अब जो जीरोस हैं इनको आप अलग रख दो, तो तीन जीरो हैं तो तीन जीरो के कारण आपके पास तीन जीरो तो आंसर में आ ही जाएगा। और नंबर्स को फटाफट मल्टीप्लाई कर लो, थ्री थ्री जा नाइन, नाइन टू जा एटीन, एटीन फाइव जा होता है नाइनटी, तो ये नाइनटी आ गया। और एक और बात, माइनस साइन है तो माइनस भी आ गया, तो इस तरीके से आपका फाइनल आंसर आ चुका है माइनस नाइनटी थाउजेंड। चेक कर लेते हैं हम एक बार, जीरो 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 तीन जीरो ठीक है, थ्री थ्री जा नाइन, नाइन टू जा एटीन, एटीन फाइव जा नाइनटी और माइनस साइन बिल्कुल सही है। तो इस तरीके से हमने इस क्वेश्चन को सॉल्व कर लिया और यहां पे हमने क्या लगाया है, यहां पे हमने लगाया है स्पेशल आइडेंटिटी को। अब एक और क्वेश्चन है जो कि आपके स्पेशल आइडेंटिटी पे बेस्ड है, चलिए अब इसको देख लेते हैं। ये है क्वेश्चन, अब इसमें भी हमें सॉल्व करना है स्पेशल आइडेंटिटी की मदद से, तो ध्यान से देखिए हम क्या चीजें करने वाले हैं। तो क्वेश्चन क्या है आपके पास भाई, क्वेश्चन है आपके पास 1.5 का होल क्यूब आपको गिवन है, यहां पे आपको 0.9 का होल क्यूब गिवन है और यहां पे आपके पास 0.6 का होल क्यूब गिवन है। क्या करो आप, बड़ा इंटरेस्टिंग सा काम है जो हमने पिछली बार किया था। 1 पॉइंट होल क्यूब को रहने दो, इसको आप लिख दो plus of minus 0.9 whole cube. देखो सेम रहेगा, माइनस पे क्यूब है भाई, माइनस बाहर आ जाएगा, प्लस माइनस माइनस बन जाएगा। तो इस तरीके से मैंने इसको लिख दिया माइनस जीरो पॉइंट नाइन का होल क्यूब। सिमिलरली यहां पे ये हो जाएगा माइनस जीरो पॉइंट सिक्स का होल क्यूब। अब क्या करो भाई, आप सब्स्टिट्यूशन वाला काम करो, आप अपने 1.5 को ए बोल दो, आप अपने माइनस जीरो पॉइंट नाइन को बी बोल दो और आप अपने 0.6 माइनस के साथ उसको सी बोल दो। तो क्वेश्चन कन्वर्ट हो चुका है आपका a cube plus b cube plus c cube के फॉर्म में। और इंटरेस्टिंग बात यह है कि अगर आप a plus B plus C को निकालेंगे, यानी कि a है आपके पास 1.5, b है आपके पास माइनस जीरो पॉइंट नाइन, c है आपके पास माइनस जीरो पॉइंट सिक्स। चलिए इसको सॉल्व करते हैं फटाफट। ये आपके पास minus one point five, sorry plus one point five plus minus ये बन गया माइनस जीरो पॉइंट नाइन, ये प्लस माइनस बन गया जीरो पॉइंट सिक्स। तो इनको आप ऐड कर दो आपस में, तो ये बन जाएगा आपके पास माइनस वन पॉइंट फाइव। इन दोनों को सॉल्व करोगे आंसर बन जाएगा आपके पास जीरो, यानी कि आपका a plus B plus C क्या है भाई, जीरो के बराबर है। तो स्पेशल आइडेंटिटी क्या कहती थी कि a cube plus b cube plus c cube जो है वो थ्री ए बी सी के बराबर हो जाएगा, यानी कि ये हो जाएगा थ्री टाइम्स ऑफ ए कितना है आपके पास 1.5, बी कितना है आपके पास माइनस जीरो पॉइंट नाइन और सी कितना है आपके पास माइनस जीरो पॉइंट सिक्स। अब क्या करना है भाई, सिंपल सा मल्टीप्लीकेशन करना है, आपका आंसर आ जाएगा। एक और इंपॉर्टेंट बात है कि माइनस इंटू माइनस क्या होता है, प्लस हो जाता है, तो माइनस साइन को अलग से लिखने की जरूरत नहीं है, बस आप इसको ऐसे मल्टीप्लाई कर दोगे आपके पास आंसर आ जाएगा। यानी three into one point five, zero point nine into zero point six, जब इन चीजों को आप आपस में कर दोगे मल्टीप्लाई तो आपका आंसर आपको मिल जाएगा। मल्टीप्लीकेशन का काम तो मैं आप पे छोड़ सकता हूं क्योंकि मल्टीप्लीकेशन तो आप कर सकते हैं। फिलहाल देख लीजिए Three into one point five आपके पास हो जाएगा, ये है आपके पास थ्री इंटू वन पॉइंट फाइव, क्या ये हो जाएगा four point five, point nine into point six हो जाएगा पॉइंट फाइव फोर। अब ये मल्टीप्लीकेशन का कार्यभार मैं आप पे सौंपता हूं, इसको मल्टीप्लाई करिएगा और आंसर आप निकाल लीजिएगा। चलिए, तो इस तरीके से ये सवाल भी हो चुका है। अब आते हैं हम हमारे इस वीडियो के आखिरी सवाल पे, जो सवाल सबसे इंटरेस्टिंग, सबसे दमदार और सबसे लेंदी है। तो चलिए इस सवाल को भी हम फटाफट सॉल्व करते हैं। अब इस क्वेश्चन को सॉल्व करते समय मैं आपको बताना चाहूंगा, पर पहले सर सवाल तो लिख दो। चलिए सवाल लिख देता हूं पहले। क्वेश्चन कुछ ऐसा है आपके पास, ये रहा भाई, न्यूमरेटर है आपके पास a square minus b square का होल क्यूब और है आपके पास b square minus c square का होल क्यूब और उसके साथ में है आपके पास c square minus a square का होल क्यूब। डिनोमिनेटर में क्या है भाई, डिनोमिनेटर में है आपके पास a माइनस बी का whole cube plus b minus c का होल क्यूब और है आपके पास c माइनस ए का होल क्यूब। कहीं ये तो नहीं सोच रहे हो आपकी होल क्यूब वाली आइडेंटिटी लगा दोगे, ना ना ना, वो नहीं। सुनिए, इस क्वेश्चन को हम दो पार्ट्स में करते हैं। दो पार्ट ये है कि पहले आप न्यूमरेटर को सॉल्व करेंगे, फिर आप डिनोमिनेटर को सॉल्व करेंगे। यानी कि हम न्यूमरेटर को किसी और पेज पे जाके सॉल्व कर लेते हैं, डिनोमिनेटर को किसी और पेज पे जाके सॉल्व कर लेते हैं, फिर न्यूमरेटर की जगह जो हमने सॉल्व किया होगा उसको रख देंगे और डिनोमिनेटर की जगह जिसको हमने सॉल्व किया होगा उसको रख देंगे और सॉल्व करेंगे तो हमारा आंसर आ जाएगा। तो चलिए हम बढ़ते हैं उसी बात से, न्यूमरेटर से हम क्वेश्चन को स्टार्ट करेंगे। तो चलिए न्यूमरेटर क्या है हमारा भाई, हमारा जो न्यूमरेटर है वो कुछ ऐसा था, कैसा था, a square minus b square का होल क्यूब, साथ में था आपके पास b square minus c square का होल क्यूब और उसके बगल में था आपके पास c square minus a square का होल क्यूब। ध्यान दीजिएगा, आपके पास जो a square minus b square है, आप इसको x बोल दीजिए, a square minus b square को आप x बोल दीजिए। जो आपके पास b square minus c square है, आप इसको y बोल दीजिए। जो आपके पास c square minus a square है, आप इसको z बोल दीजिए। अब ध्यान से सुनिएगा, बड़ा इंटरेस्टिंग केस होने वाला है। आपने क्या बोला है, a square minus b square को x, b square minus c square को y और c square minus a square को z। ऐसा करो, x plus y plus z की वैल्यू निकालो। किसकी वैल्यू निकाल रहा हूं मैं, x plus y plus z की वैल्यू। तो x की जगह क्या आ जाएगा, x की जगह आ जाएगा आपके पास a square minus b square, y की जगह आपके पास आ जाएगा b square minus c square और z की जगह आपके पास आ जाएगा C square minus A square. फटाफट हम करते हैं इसको सॉल्व। तो a square minus A square से हो जाएगा cancel, minus B square plus B square से हो जाएगा cancel, minus C square plus C square से हो जाएगा कैंसिल। क्या बचेगा? कुछ भी नहीं बचेगा, यानी कि जीरो बचेगा। इंटरेस्टिंग बात यह है कि x plus y plus z क्या आया है भाई? जीरो के बराबर आया है। और ये तो एक आइडेंटिटी है। हाँ सर आइडेंटिटी तो है ये, कौन सी वाली? तो भाई x cube plus y cube plus z cube जो होता है वो होता है आपके पास three times of x y z. कब कब होता है? तो तब होता है जब x plus y plus z zero के बराबर होता है। बहुत बढ़िया। तो अब x की जगह वापस से रख दो आप a square minus b square, y की जगह आप रख दो b square minus c square, z की जगह आप रख दो c square minus a square. तो फटाफट हम रख देते हैं। तो यहां पे हो जाएगा आपके पास a square minus b square का होल स्क्वायर, ना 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 होल स्क्वायर ना भाई, whole cube, a square minus b square का होल क्यूब, ये हो जाएगा आपके पास y का क्यूब यानी कि b square minus c square का होल क्यूब, ये हो जाएगा आपके पास z का क्यूब यानी कि c square minus a square का होल क्यूब। और अगर आप राइट हैंड साइड की बात करोगे तो three times of x y z है, यानी कि ये हो जाएगा three times of a square minus b square और क्या हो जाएगा multiplied by b square minus c square, x y z है ना, तो भाई एक्स वाई और z यानी कि c square minus a square. तो ये आपका आरएचएस है। इसको मैं थोड़ा अच्छे से लिख देता हूं, हो सकता है कि आप कंफ्यूज हो जाओ कि सर आपने क्या लिख दिया है। तो मैंने कुछ ऐसा लिखा है कि मेरा जो a square minus b square का whole cube plus b square minus c square का whole cube plus c square minus a square का होल क्यूब मुझे मिला है, वो मिला है three times of a square minus b square, यहां पे मिलेगा मुझे b square minus c square और यहां पे मिला है c square minus a square. और ये जो चीज है मैं इसको रिप्लेस करने वाला हूं न्यूमरेटर में। न्यूमरेटर में आपको याद होगा यही तो चीज थी, a minus b, a square minus b square का होल क्यूब, ये का होल क्यूब, ये का होल क्यूब। तो इसको मैं किससे रिप्लेस कर देने वाला हूं, ये जो चीज मैंने ऑब्टेन करी है इससे रिप्लेस कर देने वाला हूं। तो चलिए इसको कर ही देते हैं, बाद में क्या करेंगे। तो आपका न्यूमरेटर जो था उसकी जगह आ चुका है three times of a square minus b square multiplied by b square minus c square multiplied by c square minus a square. बहुत बढ़िया। अब हम बात करेंगे डिनोमिनेटर की। तो डिनोमिनेटर को पहले सॉल्व करना पड़ेगा, तो पहले हम चलते हैं डिनोमिनेटर को सॉल्व करने। अब डिनोमिनेटर क्या था आपके पास? तो भाई जो डिनोमिनेटर था वो आपके पास था a माइनस बी का होल क्यूब, फिर था आपके पास b माइनस सी का होल क्यूब और फिर था आपके पास c माइनस ए का होल क्यूब। आप में से कुछ बच्चे होंगे समझदार, वो समझ चुके होंगे कि सर यहां पे क्या करने वाले हैं, पर फिर भी मैं आपको करके दिखा देता हूं। आप अपने a माइनस बी की जगह x बोल दीजिए, आप अपने b माइनस सी की जगह स्मॉल y बोल दीजिए, C minus A की जगह स्मॉल z बोल दीजिए। अब चेक करो, क्या चेक करो जरा, x plus y plus z की वैल्यू निकाल के चेक करो। तो x plus y plus z, x कितना है a माइनस बी है, y कितना है भाई b माइनस सी है, और z कितना है तो c माइनस ए है। तो इनको फटाफट हम करते हैं ऐड। प्लस a जो है माइनस ए से कैंसिल हो जाएगा, माइनस बी जो है प्लस सी प्लस बी से कैंसिल हो जाएगा, माइनस सी प्लस सी से कैंसिल होकर आंसर बनाएगा जीरो। यानी कि हम कंडीशनल आइडेंटिटी वाले केस पे आ चुके हैं कि हमारा x plus y plus z क्या है, जीरो के बराबर है। और आप जानते हो कि जब हमारा x plus y plus z zero के बराबर होता है तो क्या होता है भाई, तो कुछ ऐसा होता है कि x cube plus y cube plus z cube जो होता है वो three times of x y z के बराबर होता है। अब x क्वेश्चन से देख, x आप क्या रख दोगे a माइनस बी, y क्या रख दोगे b माइनस सी, और z क्या रख दोगे c माइनस ए। तो फटाफट रख देते हैं हम। तो ये हो जाएगा आपके पास a माइनस बी का होल क्यूब, ये हो जाएगा आपके पास b माइनस सी का होल क्यूब, ये हो जाएगा आपके पास c माइनस ए का होल क्यूब, और इधर क्या बन जाएगा three times of x y z, यानी कि three times of a minus b, इधर क्या बनेगा b माइनस सी, और लास्ट में क्या बनेगा c माइनस ए। यानी कि जो आपका न्यूमरेटर है आप उस न्यूमरेटर, सॉरी डिनोमिनेटर, न्यूमरेटर तो रिप्लेस कर चुके हो सर आप, जो आपका डिनोमिनेटर है आप उसको इस चीज से रिप्लेस कर दोगे। तो चलिए किसका इंतजार, रिप्लेस कर देते हैं हम। तो हमारा डिनोमिनेटर क्या आ चुका है देख लो इधर से भाई, three times of a minus b, b minus c, c minus a, जल्दी से रख देते हैं three times of a minus b, b minus c, और आ गया है आपके पास c माइनस ए। अभी क्वेश्चन खत्म नहीं हुआ है, ध्यान से सुनते जाना जरा। अब आने वाला है क्वेश्चन में एक और एल्जेब्रिक आइडेंटिटी। ये जो आपके पास a square minus b square है, कुछ याद आ रहा है क्या आपको? मुझे तो याद आ रहा है, और मुझे कुछ याद आ रहा है कि a square minus b square जो है वो होता है मेरे पास a minus b into a plus b. अरे ये आइडेंटिटी तो आपको बिल्कुल याद होगी, बड़ी बहुत बार सॉल्व करी है हमने। सिमिलरली यहां पे आपके पास है b square minus c square, ये होता है आपके पास b माइनस सी और दूसरे ब्रैकेट के अंदर होता है आपके पास b प्लस सी। सिमिलरली यहां पे c square minus a square है, ये होता है आपके पास c माइनस ए और दूसरे ब्रैकेट के अंदर c प्लस ए। तो इस चीज को यानी कि न्यूमरेटर को और एक्सपांड आप कर दीजिए, तो अब हमारा क्वेश्चन कन्वर्ट हो जाएगा numerator three times of a square minus b square की जगह a minus b into a plus b, यहां पे b square minus c square की जगह b minus c into b plus c, c square minus a square की जगह c minus a into c plus a. बहुत बढ़िया। और हमारा डिनोमिनेटर क्या है? हमारा डिनोमिनेटर है three times of a minus b B minus C और c माइनस ए। अब जरा ध्यान से देखिएगा भाई, थ्री जो है थ्री से कैंसिल हो चुका है, a माइनस बी इस a माइनस बी से कैंसिल हो चुका है, b माइनस सी इस b माइनस सी से कैंसिल हो चुका है, c माइनस ए इस c माइनस ए से कैंसिल हो चुका है। क्या क्या बचा है आपके पास? तो a प्लस बी बचा है, b प्लस सी बचा है, c प्लस ए बचा है, तो उनको नीचे लिख दो और तीनों की तीनों किसमें है? मल्टीप्लाई में है, यानी कि आपका फाइनल आंसर आ जाएगा a plus B, b plus C and दूसरे तीसरे ब्रैकेट में c प्लस ए। और इस तरीके से जो आपको सिंप्लीफाई करने का काम दिया गया है, आपने सिंप्लीफाई करके आंसर लिख दिया। ये थी इस क्वेश्चन की दमदारी, यानी कि सिर्फ एक एल्जेब्रिक आइडेंटिटी नहीं, सिर्फ एक बार नहीं, दो दो एल्जेब्रिक आइडेंटिटीज लगी है और बार बार लगी है। तो इन सारी चीजों को आपको ध्यान रखना है जब आपको ऐसे सिंप्लीफिकेशंस के क्वेश्चंस आते हैं। एक बार मैं आपको सारा का सारा स्टेप रिकैपिचुलेट कर देता हूं जिससे कोई कंफ्यूजन आपको ना बचे। तो आपके पास न्यूमरेटर था, डिनोमिनेटर था। मैंने आपको यह बोला कि न्यूमरेटर आप अलग से सॉल्व करो एंड डिनोमिनेटर आप अलग से सॉल्व करो। तो यहां पे आपने क्या किया, पहले आपने न्यूमरेटर को आपने सॉल्व कर लिया और कैसे सॉल्व किया, एक्स वाई जेड रख के। फिर आपने चेक किया कि अरे भाई x plus y plus z तो जीरो हो रहा है, यानी कि ये कंडीशनल आइडेंटिटी का केस है, तो आपने इसको इस तरीके से कन्वर्ट कर दिया। उसके बाद सिमिलरली यहां पे जब आपने डिनोमिनेटर को सॉल्व किया तो उसमें भी कंडीशनल आइडेंटिटी वाला केस आ गया, तो इसको भी आपने ये लिख दिया। इसको ऐसा लिखने के बाद न्यूमरेटर की जगह भी ये चीज, डिनोमिनेटर की भी जगह जो भी आपने सॉल्व करके लाया था उसको, और फिर न्यूमरेटर में a square minus b square में आपने याद किया, अरे ये वाली आइडेंटिटी लग जाएगी, b square minus c square में भी आपने एक आइडेंटिटी याद की, c square minus a square में भी आइडेंटिटी याद की, और फिर उसको और एक्सपांड कर दिया। और एक्सपांड करने के बाद सिर्फ हमने किया है कैंसिल, और करते गए करते गए करते गए और हमारा जो सिंप्लीफिकेशन है वो हो चुका है खत्म। और इस तरीके से मैंने आपको बोला था कि इस वीडियो में हम डिस्कस करने वाले हैं आपका a cube plus b cube plus c cube minus three a b c की आइडेंटिटी। तो जितना पॉसिबल नॉलेज है इस आइडेंटिटी से रिलेटेड आपके क्लास नाइन्थ में, वो सब मैंने आपको दे दिया है। और इतना नॉलेज लेने के बाद जब आप rd sharma को सॉल्व करेंगे तो ऐसा एक क्वेश्चन नहीं है जो आपसे सॉल्व नहीं होने वाला। बस आपको जितनी चीजें मैंने बताई हैं वो सारी चीजें आपको याद रखनी पड़ेगी। सारा स्टेप, सारा सोल्यूशन जैसे जैसे मैं सोचता हूं, जैसे जैसे मैं सॉल्व करता हूं, वो सब आपको ध्यान रखना पड़ेगा। और ये सब आपने कहां पे सीखा है भाई? ये सब आपने सीखा है Magnet Brains पे। अब Magnet Brains पे तो इतने सारे टीचर्स पढ़ाते हैं, इतना सारा कोर्स है, हम कैसे पता करें कि भाई हमारा कोर्स कहां मिलेगा, किस जगह जाके हम देखेंगे तो हमको हमारे टीचर का कोर्स मिल जाएगा। तो बड़ा ही आसान काम है आपके लिए।
उसको आपको सर्च करना है गूगल क्रोम पे। और क्या डालना है वहां पे, वहां पे आपको डालना है www.magnetbrains.com। जब आप ऐसा डालोगे तो ये पेज खुल जाएगा जिस पे लिखा रहता है India's number 100% free online education platform, kindergarten to twelfth class, all subjects free of cost and quality education. इसके अंदर मान लो आपको कोई पर्टिकुलर टीचर का कोर्स पढ़ना है तो आप एक्सप्लोर टॉप कोर्सेज पे क्लिक कर सकते हो। जब आप एक्सप्लोर टॉप कोर्सेज पे क्लिक करोगे एक और नया विंडो खुलता है जहां पे क्योंकि आप क्लास 9th में हो तो आप क्लास 9th के सब्जेक्ट्स पढ़ोगे, तो ऊपर क्लास 9th को आप सेलेक्ट कर लोगे। जब आप ऊपर क्लास 9th को सेलेक्ट करोगे तो और बहुत सारे विंडोज खुल जाएंगे, बहुत सारे टीचर्स की आपको पिक्चर दिखने लगेगी, जिसके नीचे आपको सब्जेक्ट का नेम मेंशन होगा और नीचे वॉच नाउ का ऑप्शन रहेगा। जैसे मेरी पिक्चर है ये, ये मैं यहां पे क्लास 9th की बुक मैथमेटिक्स एनसीईआरटी कवर करता हूं। मैं rd sharma और एनसीईआरटी दोनों आपको कवर करके देता हूं। तो यहां पे मैथमेटिक्स एनसीईआरटी है, तो आपको इसके नीचे भी एक वॉच नाउ का ऑप्शन मिलेगा। आप उस वॉच नाउ को क्लिक करेंगे तो एक और नया विंडो खुल जाएगा और इस नए विंडो में यह लिखा रहता है कि मैं क्या-क्या चीजें कवर कर रहा हूं। तो जैसे मैं क्लास 9th की एनसीईआरटी बुक को कवर कर रहा हूं, इस कोर्स के अंदर ये सारी चीजें हैं, ऐसा भी लिखा रहता है। उसके बाद यहां पे लिखा रहता है वॉच चैप्टर वाइज वीडियोस, यानी कि आप चैप्टर वाइज कौन-कौन सी वीडियोस देखना चाहते हो आप वहां से सर्च कर सकते हो। फॉर एग्जाम्पल आप polynomials का इंट्रोडक्शन देखना चाहते हो तो भाई आप polynomials के इंट्रोडक्शन वाले वीडियो पे क्लिक कर दोगे तो मैं आपको पढ़ाता मिल जाऊंगा। तो आपने ये पूरी वीडियो देख ली। अब आपको नेक्स्ट वीडियो देखने का मन है तो आप इस नेक्स्ट वीडियो पे क्लिक करोगे तो आप अगली वीडियो भी देख सकते हो। और इस तरीके से जितना भी चाहो आप उतने वीडियोस देख सकते हो और जिस टीचर के चाहो उस टीचर के आप देख सकते हो। तो ये फायदा है जब आप Magnet Brains के वेबसाइट को एक्सेस करते हैं और वहां पे जाते हैं तो। और साथ में ही आपको Magnet Brains का एप्लीकेशन यानी कि ऐप भी मिल जाएगा। ये मिलेगा आपको प्ले स्टोर पे, गूगल के प्ले स्टोर पे। वहां पे जाइए, आप सर्च बॉक्स में Magnet Brains डाल दीजिए, आपको ऐप मिल जाएगा। सिंबल से आप आइडेंटिफाई कर लोगे, उसको इंस्टॉल करिए और ये सारी चीजें वहां से भी आप एक्सेस कर सकते हैं। इस तरीके से हम आ गए हमारे वीडियो के एंड में, जहां पे आप जानते हो कि Magnet Brains आपको प्रोवाइड करता है 100% free education and quality education without any hidden charges और एनी हिडन कॉस्ट। यहां पे आपको किंडरगार्टन टू ट्वेल्थ क्लास सब कुछ फ्री ऑफ कॉस्ट मिलता है। अब सर आप हमारे लिए इतनी मेहनत कर रहे हो तो हम क्या कर दें आपके लिए? तो भाई आप हमारे वीडियो को लाइक कर दो, हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर दो, हमारे वीडियोस को अपने दोस्तों तक भी शेयर करो जिससे वो भी आके हमसे पढ़ सके। साथ में आप इस वीडियो के एंड में कमेंट जरूर कर सकते हो कि भाई आपको मेरा दिया कंटेंट कैसा लगा, मेरा टीचिंग स्टाइल वगैरह कैसा है, और कुछ सजेशंस हो तो आप भी डाल सकते हो। So thank you so much for watching this video.